गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स आज के लेक्चर में हम ट्रैफिक इंजीनियरिंग टेलीकम्युनिकेशन का टॉपिक ट्रैफिक इंजीनियरिंग के network traffic load and parameters के बारे में डिस्कस करेंगे। अब देखिए स्टूडेंट्स हमने अभी तक कॉल्स की बात करी थी, बहुत सारी कॉल्स आ रही हैं ट्रैफिक एक्सचेंज के अंदर एक्सचेंज उन कॉल्स को हैंडल कर रहा है। अब जब बहुत सारी कॉल्स आती है तो कुछ हमें पैरामीटर्स पे डिसाइड करने होते हैं कि उनकी, की कंप्लीशन रेट की क्वालिटी क्या है, उसका सर्वर कितना बिजी रहेगा, ट्रैफिक इंटेंसिटी क्या है, ये सारी चीज़ें हम नेटवर्क TRAFFIC LOAD के अंडर डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले हम देखते हैं नेटवर्क TRAFFIC LOAD के पैरामीटर्स कौन-कौन से हैं। The first one is BGR. अब बीजीआर क्या होता है स्टूडेंट्स, देखिए पूरे दिन के अंदर अलग-अलग आवर्स होते हैं, तो पूरे दिन को हम ऑब्जर्व, ऑब्जर्व करते हैं और उसमें देखते हैं कि एक घंटे का वो टाइम, 60 मिनट इंटरवल का वो टाइम जिसमें कि आपका ट्रैफिक हाईएस्ट है, यानी कि आपकी कॉल्स जिसमें सबसे ज़्यादा हो रही है, उस आवर को हम कहते हैं बिजी आवर। जैसे कि सपोज ऑफिसेज खुल जाते हैं, मॉर्निंग टाइम स्टार्ट होता है, तो सबसे पहले जो लोग कॉल स्टार्ट करना शुरू करते हैं 10 बजे से शुरू करते हैं, फिर धीरे धीरे सारे ऑफिसेज खुल जाते हैं, मीटिंग्स रेगुलर और भी कॉल्स होते हैं, तो 11 टू 12 जनरली मोस्ट बिजी आवर रहता है। इस वक्त आपकी कॉल सबसे ज़्यादा होती है क्योंकि सारे लोग काम के लिए बात करते हैं, ऑफिसेज हो, स्कूल्स हो, यूनिवर्सिटीज़ हो, कहीं पर भी हो, तो वो बिजी आवर कहलाता है। अब देखिए peak busy hour, next point is peak busy hour. ये क्या होता है, हर रोज़ का वो दिन हम कुछ डेज ऑब्जर्व करते हैं पर्टिकुलर, जैसे कि हमने एक वीक ले लिया, फिर हर वीक में देखेंगे सपोज किसी दिन टेन टू इलेवन ज़्यादा आ रहा है, किसी दिन इलेवन टू ट्वेल्व ज़्यादा आ रहा है, तो एवरेज ज़्यादा कौन आ रहा है, एवरेज ज़्यादा बिजी आवर कौन आ रहा है, that will be called as peak busy hour. The busy hour each day varies from day to day और over a number of days. ठीक है, अब है टाइम कंसिस्टेंट बिजी आवर। अब टाइम कंसिस्टेंट बिजी आवर क्या होता है students, the one hour period starting at the same time each day for which the average traffic volume or the number of call attempts is greatest over the days under consideration. अब हमने 7 डेज का टाइम लिया, अब हमें डेली का वही आवर देखना है, उसी टाइम पे स्टार्ट होना ज़रूरी है जिस टाइम पर कॉल रेट्स आपकी सबसे ज़्यादा है। सपोज जैसे कि मैंने आपको बताया टेन टू इलेवन कॉल्स हो रही हैं आपकी, तो आपको जैसे आपने 7 डेज का टाइम लिया, आप देख रहे हैं किसी दिन इलेवन टू ट्वेल्व ज़्यादा आ रही है, किसी दिन टेन टू इलेवन ज़्यादा आ रही है, तो कौन से आवर में ज़्यादातर ज़्यादा कॉल्स आ रही हैं। 7 डेज़ का पीरियड ऑब्जर्व कर लीजिए, 15 डेज़ का पीरियड कर लीजिए, आप एक पर्टिकुलर पीरियड में देखेंगे आपको पता चलेगा eleven to twelve ten days के लिए आ रही है 15 डेज़ में से, तो फिर हमारा टाइम कंसिस्टेंट बिजी आवर कौन सा हो गया, eleven to twelve. Time start होने का सेम रहना चाहिए, ऐसा नहीं कि फिर आप eleven thirty to twelve thirty करेंगे, इलेवन टू ट्वेल्व। ओके, Network traffic load and parameters और पैरामीटर्स है हमारे बिजी आवर कॉलिंग रेट। अब बिजी आवर कॉलिंग रेट क्या होती है कि आपने बिजी आवर के अंदर कितने कॉल अटेम्प्ट किए हैं, that is busy hour calling rate. यानी कि आपने इलेवन टू ट्वेल्व में सपोज थाउजेंड कॉल्स किए हैं तो आपकी बिजी आवर कॉलिंग रेट क्या होगी, thousand calls. Call completion rate, and what is call completion rate? The ratio of number of successful call to the number of call attempts. अब सपोज आपने सौ कॉल किए हैं, उसमें से एटी कॉल्स ही आपके सक्सेसफुल हो पाए और ट्वेंटी जो है वो ब्लॉक हो गए, सर्वर फ्री नहीं था, वेटिंग था, जो भी कारण था, तो आपकी सक्सेस की रेट कितनी हो गई यहाँ पे, एटी परसेंट। तो यही कहलाती है आपकी कॉल कंप्लीशन रेट, जितनी कॉल्स आपकी सक्सेसफुल हो पाई हैं। Busy hour calling rate, what is busy hour calling rate? Average number of calls originated by a subscriber during the busy hour. Busy hour में सब्सक्राइबर ने जितनी कॉल्स की हैं वो कहलाती हैं आपकी बिजी आवर कॉलिंग रेट। जैसे कि मैंने बताया बिजी आवर हमारा इलेवन टू ट्वेल्व था, तो इसमें सब्सक्राइबर ने जितनी भी कॉल्स की हैं वो क्या कहलाएंगी आपकी बिजी आवर कॉलिंग रेट। अब स्टूडेंट्स हम एक ग्राफ ऑब्जर्व, ऑब्जर्व कर रहे हैं यहाँ पे, तो हम क्या कर रहे हैं, नीचे की जो लाइन है एक्स एक्सिस, उस पर आपका टाइम है जीरो से स्टार्ट होना, मीन्स रात को बारह बजे से, ठीक है। फिर आपका एक नाइट के एक बज रहे हैं, one A M in the morning, four A M, seven A M, ten A M, thirteen means one P M, sixteen to four P M, seventeen seven P M and twenty three is eleven P M. तो नीचे आपका टाइम है रात के बारह बजे से अगली रात की बारह बजे तक। और वाई एक्सिस पे आपका number of calls in the hour, कितनी कॉल्स आपने उस घंटे में की है। तो ये हम इस ग्राफ को देख के हमें पता चल रहा है कि जो हमारी ज़्यादातर कॉल है किस ड्यूरेशन में हो रही है। एक तो देखिए आप टेन टू ट्वेल्व ड्यूरेशन में आपका जो ग्राफ है सबसे ऊपर जा रहा है, इसका मतलब दस से बारह बजे के बीच में आपकी कॉल सबसे ज़्यादा है, क्योंकि जैसे आपके ऑफिस स्टार्ट होने का टाइम जनरली दस बजे से रहता है, तो फिर लोग आते हैं धीरे धीरे वो मीटिंग्स के लिए या किसी और के लिए भी कॉल करते हैं, तो आपका उस पीरियड में कॉल सबसे ज़्यादा है। फिर, फिर आपका लंच ब्रेक आ जाता है ट्वेल्व टू टू, तो आपकी कॉल रेट वापस गिर जाती है ट्वेल्व टू टू। फिर two to five again call rates वापस बढ़ रही है, तो जैसे लंच टाइम आपका ख़त्म हो जाता है वापस आपकी कॉल रेट बढ़ जाती है, तो दो से पाँच में वापस कॉल ज़्यादा आ गई। फिर आप देख रहे हैं वापस पाँच बजे के बाद में calls, number of calls in the hour कम होती जा रही है, इसका मतलब ऑफिस टाइम फिनिश होने वाला है ऑलमोस्ट। जनरली ज़्यादातर ऑफिस ख़त्म हो जाते हैं और लोग इस वक्त ट्रैवलिंग टाइम में बिजी होते हैं तो वो कॉल नहीं करते हैं। तो पाँच से सात का जो टाइम होता है वो ट्रैवलिंग टाइम होता है उनका, उसमें वो कॉल कम करते हैं। तो यहाँ पे जो हमारा ग्राफ है उसमें वो number of calls in the hour come show कर रहा है।
अब इस ग्राफ से क्या पता चल रहा है हमें कि पीक कहाँ पर है? आफ्टरनून में that is ten to twelve and two to five afternoon peak जो है थोड़ा कम है, दो से पाँच वाला पीक कम है। और लोड जो है लंच और पीरियड में बारह से दो के बीच में लोड बहुत कम है, क्योंकि इस वक्त लंच our चल रहा होता है। फिर पाँच से छः के बीच में भी TRAFFIC कम है, इसका मतलब लोगों का ट्रैवलिंग टाइम है है। अब इस से एग्जाम्पल देखते हैं हम। इस एग्जाम्पल से समझते हैं जो हमारे पैरामीटर्स हैं उनको इस एग्जाम्पल से हम समझने की कोशिश करते हैं। अब देखिए, एक एक्सचेंज है, उसमें exchange serves 200 2000 subscriber. अब एक्सचेंज में कितने सब्सक्राइबर हैं? 2000। अगर एवरेज बिजी आवर कॉलिंग अटेम्प्ट जो है आपकी 10,000 है और कॉल कंप्लीशन रेट का जो परसेंटेज है 60% है, तो आपको निकालना है कि बिजी आवर कॉलिंग रेट कितना है। तो देखिए, सबसे पहले आपके पास बिजी आवर कॉलिंग अटेम्प्ट है, यानी कि अटेम्प्ट कितने किए गए हैं? 10,000 किए गए। अब हमें पता चल रहा है कॉल कंप्लीशन रेट यानी सक्सेस रेट कितनी, 60%। इसका मतलब 60% जो कॉल्स है इनमें से हो पाएंगी। तो कितनी कॉल्स हो पाई बिजी आवर में मेरी average? Average busy hour calling hour calls हो जाएंगी आपकी busy hour calling attempt into आपका कॉल कंप्लीशन रेट, यानी सक्सेस रेट को आप मल्टीप्लाई कर देंगे नंबर ऑफ कॉल्स से, तो आपकी एवरेज बिजी आवर कॉल हो जाएगी। तो ये आ जाएगी 10,000 into 60%, that is equal to 6,000 calls. अब हमें निकालना है busy hour calling rate. Busy hour calling rate क्या होगी? Average busy hour calls upon total number of subscriber. तो एवरेज बिजी आवर कॉल कितनी है? 6,000, और टोटल सब्सक्राइबर कितने हैं एक्सचेंज में? 2,000। तो 6,000 अपॉन 2। तो स्टूडेंट्स यहाँ से मेरा बिजी आवर कॉलिंग रेट आ गया 3। तो इससे हमें पता चल गया बिजी आवर कॉलिंग रेट मेरा 3 है। अब देखिए स्टूडेंट्स, एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पे है TRAFFIC इंटेंसिटी। अब देखिए सपोज हमने एक घंटे का टाइम ऑब्जर्व किया, यानी कि 60 मिनट्स का, उसमें आपका सब्सक्राइबर यूजर जो है 20 मिनट्स के लिए कॉल कर रहा है। तो TRAFFIC इंटेंसिटी कैसे निकालेंगे? 60 मिनट्स में से आपने 20 मिनट्स बात की तो 20 by 60 that is 1 by 3, ये आपका हो गया TRAFFIC इंटेंसिटी, यानी कि कितनी देर तक आपका सर्वर जो है वो ऑक्यूपाई रहा, क्योंकि सर्वर जब तक आप कॉल करेंगे सर्वर ऑक्यूपाई रहेगा। तो एक टाइम पीरियड में आपका सर्वर कितनी देर तक ऑक्यूपाई रहा, इसको डिनोट करेंगे बाय TRAFFIC इंटेंसिटी। तो TRAFFIC इंटेंसिटी का फॉर्मूला हो जाएगा, TRAFFIC इंटेंसिटी को ए नॉट से आप डिनोट करते हैं, तो इसका फॉर्मूला हो जाएगा कि कितनी देर आपका सर्वर ऑक्यूपाइड रहा, period for which server is occupied, जैसा कि मैंने अभी आपको बताया था 20 minutes upon total period of observation, आप कितनी देर तक उसको देख रहे हैं, 1 आवर का ऑब्जर्वेशन पीरियड है सपोज, यानी 60 मिनट्स, तो 20 बाय 60। अब सपोज आप बोलेंगे कि 2 घंटे में आप चेक करो कि कितना TRAFFIC इंटेंसिटी है, 2 our means 120 minutes, और उसने अगर ट्वेंटी मिनट्स बात की है तो twenty minutes upon one twenty minutes तो वन बाय सिक्स तो जितना आपका पीरियड ऑफ़ ऑब्जर्वेशन है मतलब कितनी देर के लिए आप देख रहे हो उसको और उसमें से वो कितनी देर बात करता है। हम किसी के घर जाते हैं सपोज़ हम एक घंटे के लिए वहाँ रुकते हैं, वो एक घंटे बात कर रहा है लगातार तो हम कहेंगे यार वो तो सारे टाइम लगा हुआ रहता है, क्योंकि हमने जिस टाइम पर देखा उसे, उस टाइम में वो पूरे टाइम फ़ोन पे बात कर रहा था तो उसकी ट्रैफ़िक इंटेंसिटी फुल आएगी यहाँ पे, सिक्सटी बाय सिक्सटी वन। तो इसका मतलब हमने जिस ऑब्जर्वेशन पीरियड में उसको नोट किया तो वो कंटिन्यूसली बात कर रहा था। तो period of observation is taken as one hour यहाँ पे period of observation one hour लिया it is called Erlang to honour Erlang traffic intensity की यूनिट जो है वैसे डायमेंशन लेस होता है, लेकिन इसको आप डिनोट करते हो अर्लांग से कैपिटल ई से, क्योंकि इसको इंजीनियर ए के अर्लांग ने बनाया था। अब एक एग्जांपल देखते हैं स्टूडेंट्स एक ग्रुप है जिसमें टेन सर्वर्स हैं ओके टेन सर्वर्स और हर सर्वर जो है each is occupied for thirty minutes in an observation interval of two hours her server जो है वो थर्टी मिनट्स के लिए ऑक्यूपाइड है। यानी कि हर सर्वर थर्टी मिनट्स के लिए बात कर रहा है दो घंटे के ड्यूरेशन में। तो आपको ग्रुप का ट्रैफ़िक निकालना कितना है? तो देखिए, सबसे पहले हम क्या करेंगे? इंडिविजुअल सर्वर का निकाल लेते हैं, ठीक है? तो इंडिविजुअल सर्वर का ट्रैफ़िक क्या होगा? कितनी देर उसने बात की अपॉन टोटल टाइम ड्यूरेशन तो कितनी देर के लिए बात कर रहा है? थर्टी मिनट्स और ऑब्जर्वेशन इंटरवल यहाँ पे two hours that is one twenty minutes तो thirty by one twenty minute thirty by one twenty तो ये आ गया पॉइंट टू फाइव अर्लांग हर सर्वर का ट्रैफ़िक हमने निकाल लिया, ये आ गया पॉइंट टू फाइव अर्लांग क्योंकि ट्रैफ़िक निकालने का फॉर्मूला मैंने बताया था occupied duration upon total duration अब आपको पूरे ग्रुप का निकालना है। एक सर्वर का पॉइंट टू फाइव है तो पूरे ग्रुप में कितने सर्वर हैं? टेन सर्वर है, टेन सर्वर का कितना हो जाएगा? इंटू टेन कर देंगे आप। तो ten into point two five तो ये आ गया टू पॉइंट फाइव अर्लांग तो आपका टोटल ट्रैफ़िक निकल कर आ गया टू पॉइंट फाइव अर्लांग तो इस तरह से हम ट्रैफ़िक कैलकुलेट कर सकते हैं। अब एक और एग्जांपल देखते हैं students. A group of twenty servers carry a traffic of ten erlangs. Twenty servers का एक ग्रुप है, इनका ट्रैफ़िक है ten erlangs. If the average duration of a call is three minutes, अगर एवरेज ड्यूरेशन एक कॉल की थ्री मिनट्स है तो calculate the number of calls put through by a single server and the group as a whole in a one hour period. तो आपको क्या करना है, कॉल्स निकालनी कि सिंगल सर्वर ने कितनी कॉल्स पुट की हैं और पूरे ग्रुप ने कितनी पुट की है और कितने ड्यूरेशन में, वन आवर में।
तो देखिए स्टूडेंट, सबसे पहले तो हम क्या करेंगे, हमारे पास दे रखा है ट्रैफिक दे रखा है, तो वहाँ से हम टोटल आपको ग्रुप का ट्रैफिक दे रखा है टेन अर्लंग्स, तो एक इंडिविजुअल सर्वर का ट्रैफिक निकाल लेते हैं हम। तो इंडिविजुअल का कैसे निकालेंगे आप, टेन टोटल ग्रुप का है तो ग्रुप का डिवाइड कर देंगे इसे, तो ten by twenty, ten is the traffic of total total traffic, और ट्वेंटी सर्वर्स का ट्रैफिक कितना हो जाएगा divided by twenty, that is point five erlang. इसका मतलब पॉइंट फाइव का मतलब वन बाई टू, यानी कि अगर मैं एक घंटे की बात करूं तो हाफ ड्यूरेशन तक मेरा सर्वर बिजी रहता है। इसका मतलब एक घंटे में से हाफ ड्यूरेशन, पॉइंट फाइव का मतलब हाफ ड्यूरेशन, तो सर्वर जो है मेरा थर्टी मिनट्स के लिए बिजी रहता है। अब ये पूछ रहा है कि आप नंबर ऑफ कॉल्स निकालिए, हर सर्वर कितने कॉल कर रहा है, ठीक है, और आपको एवरेज ड्यूरेशन दे रखा है हर कॉल का तीन मिनट है, तो कितनी कॉल्स हो गई तीस मिनट में? अगर एक कॉल तीन मिनट की है तो तीस मिनट में उसने कितनी कितनी कॉल की? एक कॉल तीन मिनट की है तो तीस मिनट में उसने कितनी कॉल की? Thirty by three, that is ten calls. तो हर सर्वर ने कितनी कॉल्स की? टेन कॉल्स। अब ये पूछ रहा है सिंगल सर्वर ने जितनी कॉल्स की निकाली है और पूरे ग्रुप की भी निकाली है, तो एक सर्वर ने टेन कॉल्स की, पूरे ग्रुप ने कितनी की? पूरा ग्रुप कितने सर्वर है? ट्वेंटी सर्वर्स। तो आप कुछ नहीं, एक सर्वर की कॉल है आपकी टेन, ट्वेंटी सर्वर की कितनी हो जाएगी? Ten into twenty, that is two hundred calls. तो इसका मतलब पूरे ग्रुप ने दो सौ कॉल किए। तो आपने निकाल ली नंबर ऑफ कॉल्स। इस तरह से स्टूडेंट्स स्टेप बाय स्टेप आप अगर फॉलो करेंगे तो आप आराम से सारी कॉल्स निकाल सकते हैं। अब देखिए स्टूडेंट्स कुछ और पैरामीटर्स हैं हमारे पास। Centum call second, what is centum call second? Call time product means one call for hundred seconds duration और hundred calls for one second duration each और any combination. And what is CS and CM? Call seconds and call minutes are also used to measure a traffic intensity. अब एक अरलंग जो होता है उसमें कितने होते हैं? थर्टी सिक्स सेंटम कॉल सेकेंड होते हैं, thirty six hundred centum call, thirty six centum call second, thirty six hundred call second and sixty call minutes. क्योंकि सेकेंड को आप मिनट में करने के लिए हंड्रेड से डिवाइड कर, सिक्सटी से डिवाइड कर देंगे तो ये आपका आ जाएगा sixty call minute. Average call arrival rate जो होती है सी से डिनोट करते हैं आप। Average holding time small T H. We can express load offered to the network in terms of these parameters, where C and TH must be expressed in like time units. Students, I hope आज का लेक्चर आपको अच्छे से क्लियर है। Thank you.